नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के घुटने पर आ गए हैं CM nitish kumar. तभी तो लालू परिवार से तमाम विचार विमर्श किया जाता है, Lalu Yadav से ही परामर्श लिया जाता है, उनसे नसीहत ली जाती है और उनके आदेश का पालन होता है। यूं तो महागठबंधन की सरकार कहती है कि सब कुछ ऑल इज वेल है और नीतीश कुमार के नेतृत्व में ये सरकार चल रही है, पर इसके विपरीत सब कुछ होता हुआ नजर आ रहा है, जहां सरकार तो नीतीश कुमार की है लेकिन फैसले Lalu Yadav के हैं। ये कहना हमारा नहीं बल्कि इन कयासों से bihar की सियासत इन दिनों चर्चा का विषय बनी हुई है, जहां एक बार फिर आरएलजेडी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और कभी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के बेहद करीबी और भरोसेमंद रहे Upendra Kushwaha ने कुछ इस तरह मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर बड़ा हमला बोला है और कहा है कि नीतीश कुमार जी, आप तो Lalu Yadav के घुटनों पर आ गए हैं, अब क्या। दरअसल राष्ट्रीय लोक जनता दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष एवं पूर्व केंद्रीय राज्य मंत्री Upendra Kushwaha नालंदा पहुंचे, जहां उन्होंने लालू नीतीश पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि Lalu Yadav और उनका परिवार, उन्हें नीतीश कुमार की राजनीति से कोई मतलब नहीं है, कोई लेना देना नहीं है। Lalu Yadav अपने बेटे तेजस्वी यादव को bihar का मुख्यमंत्री बनाना चाह रही हैं, जबकि नीतीश कुमार इस गलतफहमी में है कि Lalu Yadav उन्हें विपक्षी दलों का 2024 के चुनाव में प्रधानमंत्री के उम्मीदवार बनाने में लगे हुए हैं। Upendra Kushwaha ने नालंदा में जिला कार्यकर्ता सम्मेलन के बाद पत्रकारों को संबोधित करते हुए कहा कि नीतीश कुमार ने Lalu Yadav के सामने घुटने टेक दिए हैं। उन्होंने कहा है कि 2005 के पूर्व की स्थिति जंगल राज पार्ट 2 bihar में लौटने लगा है। उन्होंने कहा कि राजद के आधा अधूरा शासन में जंगल राज 2 का पार्ट bihar में दिख रहा है। उन्होंने कहा कि 2024 के लोकसभा चुनाव में नरेंद्र मोदी ही देश के प्रधानमंत्री बनेंगे। आगे कहा कि bihar में अराजकता की स्थिति बनी हुई है। Upendra Kushwaha ने एक बार फिर जंगल राज की याद दिलाते हुए कहा कि जो स्थिति 2005 से पहले थी उसी स्थिति का पार्ट 2 एक बार फिर bihar में नजर आ रहा है। जिस बलबूते नीतीश कुमार ने bihar की जनता का दिल जीता था, एक बार फिर जनता के दिलों में खौफ नजर आ रहा है। लगातार bihar में इस तरह की घटनाएं हो रही है जिससे जंगल राज पार्ट 2 की स्थिति bihar में स्पष्ट है। और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जो ये सोचते हैं कि Lalu Yadav उनके लिए राजनीति के पिच बिठा रहे हैं, 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव में उनका साथ दे रहे हैं, उनके लिए प्रधानमंत्री उम्मीदवारी के लिए पूरी रणनीति सेट कर रहे हैं, तो नीतीश कुमार ये जान लें कि वो बहुत बड़े धोखे में हैं, बहुत बड़ी गलतफहमी में हैं। Lalu Yadav तो सिर्फ और सिर्फ अपने बेटे तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री बनते देखना चाहते हैं और इसी कड़ी में वो तमाम राजनीति के दांव पेच अपना रहे हैं। ये कहना Upendra Kushwaha का है। अब देखने वाली बात यह होगी कि क्या सचमुच ऐसा कुछ bihar की सियासत में आने वाले दिनों में देखने को मिल पाएगा या फिर विपक्ष जो bihar में खड़ी है वो गलत साबित होगी। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। इजाजत दें, नमस्कार।